हेलो एवरीवन, तो आज है फर्स्ट ऑफ फरवरी और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारा सोशल मीडिया है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। तो आइए देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट वर्ड। उससे पहले जल्दी से कमेंट सेशन में जय हिंद लिख दीजिए। तो देखते हैं वर्ड क्या रहने वाला है। फर्स्ट वर्ड है डिमोलिश्ड। डिमोलिश्ड की बात करें तो एक वर्ब है। डिमोलिश क्या है? एक वर्ब है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है पुल और नॉक डाउन ए बिल्डिंग, मतलब किसी बिल्डिंग को क्या कर देना, नॉक डाउन कर देना, गिरा देना, ध्वस्त कर देना, ठीक है। तो डिमोलिश मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को ध्वस्त कर देना, गिरा देना। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा? ध्वस्त हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ध्वस्त हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? डिस्ट्रॉय हो जाएगा, फ्लैटन हो जाएगा, रेज हो जाएगा या फिर टोपल हो जाएगा। तो ये सारे इसके सिनोनिम्स है। तो आप साथ में पेन पेपर लेके बैठ जाइए और जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जा रहा है उसको नोट भी करते चलिएगा। नोट करने के बहुत सारे बेनिफिट है, जैसे कि एक तो आपका कंसंट्रेशन बना रहेगा क्लास पे, दूसरा चीज़ें जल्दी से याद होंगी, और तो ये सारे मतलब, और आपके पास एक नोट रहेगा तो जब भी आप रिवीजन करना चाहें तो आप कर सकते हैं नोट के थ्रू, ठीक है। और आपको हम इस सेशन का पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देंगे, तो उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो वर्ड डिमोलिश्ड हो गया, जिस जो क्या है एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है पुल और नॉक डाउन ए बिल्डिंग। जैसे कुछ टाइम पहले हम लोग सुने थे ट्विन टावर के बारे में, जिसको क्या कर दिया गया, डिमोलिश कर दिया गया, क्योंकि वो इलीगली उसको बना दिया गया था, ठीक है। तो उस टावर को क्या कर दिया गया, लोगों ने उस केस को जीत लिया, जिसकी वजह से उसको डिमोलिश कर दिया गया, ध्वस्त कर दिया गया, यानी कि उसको गिरा दिया गया। तो I hope आपको वर्ड समझ में आ गया होगा। तो वर्ड को एक बेहतरीन तरीके से समझाया जाता है और डेली लाइफ से रिलेट भी किया जाता है, ताकि जल्दी से वो याद हो जाए, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। अगर वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, नहीं किए हैं लाइक तो। अगला वर्ड है नेग्लेक्टेड। नेग्लेक्टेड की बात करें तो एक एडजेक्टिव है। ये क्या है? एक एडजेक्टिव है। इसका मीनिंग होता है suffering a lack of proper care, मतलब किसी चीज़, मतलब प्रॉपर माने अच्छे ढंग से किसी चीज़ का केयर करना, देखभाल में कमी होना, उसको नेग्लेक्टेड बोलेंगे, यानी कि उपेक्षित इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उपेक्षित। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो अबेंडन हो जाएगा, फोरसेक हो जाएगा, मिसट्रीटेड हो जाएगा या फिर अबेंडन्ड हो जाएगा। तो ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। तो वर्ड क्या हो गया? नेग्लेक्टेड। वर्ड क्या है? नेग्लेक्टेड है, जिसका मीनिंग क्या होता है? Suffering a lack of proper care, यानी कि उपेक्षित हो जाएगा, अबेंडन, फोरसेक, मिसट्रीटेड, अबेंडन, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस बच्चे का अच्छे से केयर नहीं किया जा रहा है। यहाँ पे जो इसकी मॉम है वो क्या कर रही है, अपने फ़ोन चलाने में बिजी है, और ये बच्चा क्या है, काफ़ी उदास है, ठीक है। तो आजकल का यही ज़माना हो गया, लोग मतलब ज़्यादातर फ़ोन में घुसे हुए हैं, ये मतलब ध्यान भी नहीं दे रहे हैं कि उनके बच्चे क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। तो नेग्लेक्टेड मतलब क्या हो गया, उपेक्षित हो गया। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है ड्वेलर्स।
ड्वेलर्स की बात करें तो ये एक नाउन है। ये क्या है? एक नाउन है। इसका मीनिंग होता है ए पर्सन और एनिमल that live in और एट ए स्पेसिफाइड प्लेस। तो कोई भी पर्सन हो गया या कोई जानवर हो गया जो क्या रह रहा है, एक स्पेसिफाइड जगह पर रह रहा है, ठीक है, उसको ड्वेलर्स बोलेंगे। जिसका हिंदी मीनिंग होता है निवासी, यानी कि किसी कोई एक फिक्स जगह हो गया जहाँ वहाँ के लोग मतलब वहाँ पे रहते हैं, वहाँ पे चाहे लोग है हो गया या जानवर हो गया, तो उसको क्या बोलेंगे? ड्वेलर्स बोलेंगे। सिनोनिम्स की बात करें तो डेनिजन हो जाएगा, हैबिटेंट हो जाएगा, इन ड्वेलर्स, इनहेबिटेंट, ये सब क्या हो जाएंगे? तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड क्या है? ड्वेलर्स, जो क्या है एक नाउन है, ठीक है। तो वर्ड के साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये वर्ड कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, तो इसलिए हम आपको बताते चलते हैं कि जो भी वर्ड है वो कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है। तो वर्ड ड्वेलर्स हो गया, जिसका मीनिंग क्या होता है? निवासी होता है। डेनिजन, हैबिटेंट, इन ड्वेलर्स, इनहेबिटेंट, इसके क्या हो गया? सिनोनिम्स हो गया। अगला वर्ड है बेनिफिशियरीज। क्या है? बेनिफिशियरीज। मैंने देखिए बेने वर्ड क्या होता है? बेने मतलब ये पॉजिटिव सेंस देता है, यानी कि जो प्रॉफिट हो, किसी को फायदा वाला चीज़ हो। तो ये बेनिफिशियरीज की अगर बात करें तो ये यहाँ पे नाउन हो गया, इसका मीनिंग होता है a person who derives advantage from something, specially a trust, will और लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी। यानी कि मतलब किसी चीज़ से जिसको फ़ायदा हो रहा है, लाभ, जो लाभ उठा रहा है, उसको बेनिफिशियरीज बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारे सरकार स्कीम देती, मतलब स्कीम चलाई है जिसके अंतर्गत वो कुछ पैसे देती है, जो भी मतलब एलिजिबल कैंडिडेट होते हैं उनको, जैसे मान लीजिए पीएम किसान योजना हो गया, इस तरह के, और जो भी मतलब वृद्धा पेंशन वगैरह हो गया, तो वो जो मतलब जिनके अकाउंट में वो पैसा जा रहा है, जो उसका लाभ उठा ले रहा है, उसको बेनिफिशियरीज बोलेंगे। क्या बोलेंगे? बेनिफिशियरी, यानी कि लाभार्थी। तो अगर इसके सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स हेयरेस हो जाएगा, इनहेरिटर हो जाएगा, लेजेटी हो जाएगा या फिर रेसिपिएंट हो जाएगा, यानी कि जिन्हें ये सब चीज़ प्राप्त हो रहा है, ठीक है। तो वर्ड क्या हो गया? बेनिफिशियरी हो गया, जिनको किसी भी तरह का पॉलिसी वगैरह मिल रहा है किसी ट्रस्ट द्वारा या सरकार द्वारा, उसको लाभार्थी हिंदी में बोलेंगे। ए आर एस, इनहेरिटेंट, लेजिटी या फिर रेसिपिएंट इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है हिप्स। हिप्स की बात करें तो ये एक नाउन है। इसका मीनिंग होता है an untidy collection of object placed haphazardly on top of each other. मतलब कोई भी मतलब कलेक्शन हो किसी चीज़ का, यानी कि समूह हो जिसको मतलब इत्र तित्र रखा गया हो, मतलब व्यवस्थित नहीं किया गया हो, अरेंज सही से नहीं किया गया उसको हिप्स बोलते हैं। यानी कि ढेर हो, किसी चीज़ का ढेर हो। ढेर कैसे लगता है? किसी चीज़ को आप उठा के ऐसे फेंक दिए तो ऐसे ही रख दिए अन अरेंज तरीके से, तो वो हिप्स हो जाएगा, यानी कि ढेर हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो स्टैक, मास, माउंड या फिर क्वांटिटी, ये सब क्या हो जाएंगे? तो इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप कूड़े कचरे का ढेर देखते हैं, उसमें चीज़ें अरेंज करके थोड़े ना रखा जाता है, ऐसे ही जो जैसे पाया कचरा फेंक दिया तो वो क्या हो जाता है, इस तरह का टीला बन जाता है, ढेर बन जाता है। तो हिप्स एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग ढेर होता है। सिनोनिम्स की बात करें तो स्टैक, मास, माउंड या फिर क्वांटिटी हो जाएगा।
अब होमवर्क का बात कर ले रहे हैं, तो होमवर्क आपके लिए यही रहता है कि जो भी वर्ड आप सीख रहे हैं इससे सेंटेंस बनाना होता है। अगर आप सेंटेंस बनाते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो चलते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है डेटेरियोरेटेड। डेटेरियोरेटेड की बात करें तो एक वर्ब है, इसका मीनिंग होता है बिकम प्रोग्रेसिवली वर्स, मतलब कोई चीज़ जो प्रोग्रेसिवली क्या हो, बेकार होते जा रहा हो, ख़राब हो रहा हो, उसको डेटेरियोरेटेड बोलेंगे, यानी कि बिगड़ना। कोई चीज़ जो बिगड़ रहा है लगातार उसको डेटेरियोरेटेड बोलेंगे। सिनोनिम्स की बात करें तो वर्सन, डिक्लाइन, डिजनरेट, डीके, ये सारे क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं कि इस बिल्डिंग का हालत क्या हो रहा है, बिगड़ गया, पूरा ख़राब हो गया, ये कब गिर जाएगा किसी को पता नहीं है। तो डिटेरियोरेटेड क्या हो गया, एक वर्ब हो गया जिसका मीनिंग होता है बिगड़ा, वर्सन, डिक्लाइन, डिजनरेट या फिर डीके, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। सेवेंथ वर्ड आपके सामने है, वर्ड है अलॉटमेंट। अलॉटमेंट की बात करें तो ये एक नाउन है। यहाँ पे नोट करने वाला पॉइंट ये है कि यहाँ पे जो भी एमिएंट दिख रहा है लास्ट में, तो एमिएंट क्या होता है, एक नाउन सफिक्स होता है। और सफिक्स मतलब देखिए सफिक्स क्या होता है, जो वर्ड के लास्ट में जुड़ा हो उसको सफिक्स बोलते हैं। तो एमिएंट नाउन सफिक्स होता है, तो जब भी वर्ड के लास्ट में आपको एनी एमिएंट दिख जाए तो वो वर्ड नाउन हो जाता है। तो आप जल्दी से वीडियो पॉज करके पांच ऐसे नाउन कमेंट कीजिए जिसके लास्ट में एम ई एन टी आता है, ठीक है। तो आपको ये काम करना है, ठीक है। देखते हैं कौन कौन स्टूडेंट कर रहा है। इसका अगर मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है plot of land rented by an individual for growing vegetables और फ्लावर्स। मतलब कोई एक लैंड है, ठीक है, लैंड का प्लॉट है जो भाड़े पे ले रहा है किसी इंडिविजुअल से, ताकि उसमें फल या सब मतलब जो फूल या फल उसमें उपजा सके, तो उसको अलॉटमेंट बोलते हैं, यानी कि आवंटन इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो असाइनमेंट, इशूइंग, अवार्डिंग या फिर ग्रांट, ये सारे क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो मतलब कोई चीज़ आपको अलॉट कर दिया गया ताकि आप उसका यूटिलाइज कर सके, उसको क्या बोलते हैं, अलॉटमेंट बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप कभी हॉस्टल्स में जाएंगे तो आपको रूम अलॉट किया जाता है ताकि आप उसमें रह के उसका यूटिलाइज कर पाएँ। तो जो भी चीज़ आपको दिया जाए मतलब यूटिलाइज करने के लिए उसको अलॉटमेंट बोला जाता है, यानी कि आवंटन उसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। और असाइनमेंट, इशूइंग, अवार्डिंग और ग्रांट इसके क्या हो जाएंगे, तो सिनोनिम्स हो जाएंगे। यहाँ पे प्लॉट का बात किया गया है, तो इस तरह आप मतलब किसी भी चीज़ के लिए यूज कर सकते हैं जो आपके लिए अलॉट किया गया हो, जिसका आप यूज कर पाए, ठीक है। अगला वर्ड है वेलफेयर। वेलफेयर की बात करें तो एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है the health, happiness and fortunes of a person और ग्रुप। मतलब किसी पर्सन या ग्रुप यानी कि समूह का हेल्थ हो गया, मतलब उसका स्वास्थ्य हो गया, खुशी हो गया, उसका फॉर्च्यून्स हो गया, उसको वेलफेयर बोलते हैं, यानी कि कल्याण। क्या हो जाएगा, कल्याण इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो हेल्थ, हैप्पीनेस, कंफर्ट, सिक्योरिटी, ये सारे क्या हो गए, इसके सिनोनिम्स हो गए, ठीक है। तो बहुत सारे वेलफेयर ट्रस्ट होते हैं जो क्या करते हैं, लोगों का देखभाल करते हैं, तो उससे उन लोगों का कल्याण होता है। तो वेलफेयर क्या हो गया, नाउन हो गया जिसका मीनिंग कल्याण होता है, हेल्थ, हैप्पीनेस, कंफर्ट, सिक्योरिटी, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो गए, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है इनएलिजिबल। तो देखिए यहाँ पे बी एल ई आ रहा है, तो नोट आप ये करेंगे कि जब भी लास्ट में आपको बी एल ई देखे तो वो वर्ड एडजेक्टिव हो जाता है। क्या हो जाता है? एडजेक्टिव हो जाता है, इसलिए इनएलिजिबल एक एडजेक्टिव हो गया। इसका मीनिंग होता है लीगली और officially unable to be considered for a position और बेनिफिट, मतलब कानूनी तौर पे या फिर ऑफिशियली आप अनेबल नहीं है, यानी कि असमर्थ हैं किसी चीज़ कोई पोजीशन पाने के लिए या फिर कोई बेनिफिट, किसी तरह का फ़ायदा या लाभ आप नहीं उठा पाएंगे, उसको इनएलिजिबल बोलेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आप अगर 18 साल से कम है तो आप मतलब वोट देने का फ़ायदा आप नहीं उठा सकते, यानी कि आप वोट नहीं दे सकते हैं क्योंकि आपका तब तक वोटर आईडी कार्ड बनने या फिर आप मतलब उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में लाइज नहीं करेंगे, क्योंकि वोट देने का मिनिमम एज कितना होता है? 18 साल होता है, ठीक है। तो इस तरह आप किसी भी चीज़ से रिलेट करके इस वर्ड को याद रख सकते हैं। तो आई होप आपको वर्ड समझ में आ गया होगा। इसका मीनिंग होता है अनुचित। क्या होता है? अनुचित। सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स हो जाएगा अनक्वालिफाइड, इनकॉम्पिटेंट, डिसइंटाइटल्ड या फिर इन अनअवेलेबल, ये सारे क्या हो गए? तो इसके सिनोनिम्स हो गए, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि अगर आप अभी पढ़ाई कर रहे हैं तो जैसे ही आपका एज ओवर कर जाएगा किसी फॉर्म से रिलेटेड, जैसे एनडीए का तैयारी कर रहे हैं तो साढ़े अठारह जैसे ही आपका होगा उसके बाद आप उस फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप इनएलिजिबल हो जाएंगे। या फिर अगर आपका एज कम भी होता है बहुत सारे फॉर्म में, तो अगर आपका एज मिनिमम अगर सिक्सटीन ईयर से कम होगा तो भी आप किसी फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे, जैसे कि एनडीए का हो गया। तो एलिजिबिलिटी मतलब जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके बीच में अगर आप लाइज नहीं कर रहे हैं तो आपको इनएलिजिबल बोला जाएगा, यानी कि अनुचित। अगला वर्ड है वैकेट। वैकेट की बात करें तो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है leave a place that one previously occupied, मतलब किसी चीज़ को खाली कर देना जो पहले से भरा हुआ है, मतलब जैसे कोई जगह है वो पहले से भरा हुआ है उसको खाली कर देना, उसको वैकेंट बोलते हैं। यानी कि वैकेंसीज वगैरह निकलती रहती है। जैसे मान लीजिए कि जो भी ऑफिस है उसमें पहले से कोई वर्कर काम कर रहा है, वो वहाँ से छोड़ दिया वो जॉब, तो वो जो सीट हो है जहाँ पे वो काम कर रहा था वो खाली हो गया, तो उसको वैकेंट बोलेंगे, यानी कि रिक्त, खाली, इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो इवैक्यूएट हो जाएगा, क्वाइट हो जाएगा, अबेंडन हो जाएगा, फिर रेलिंक्विश हो जाएगा। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप देखते हैं जब भी कॉर्पोरेट सेक्टर वगैरह या कहीं भी प्राइवेट सेक्टर में जब लोग वहाँ से मतलब हटते हैं, दूसरे जगह ट्रांसफ़र कर होते हैं या फिर वो छोड़ देते हैं अपना काम, तो कुछ इस तरह का अपना सारा सामान लेके वहाँ से निकल जाते हैं। तो वैकेट मतलब क्या हो गया, खाली हो गया। इवैक्यूएट, क्वाइट, अबेंडन, रिलिक्विंस इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। आई होप आपको सारे वर्ड समझ में आया होगा और सेशन कैसा लगा होगा आप कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। Thanks for watching. जय हिंद।